आज का वीडियो देख के आप लोगों को बिल्कुल ये समझ में आ जाएगा कि भाई हमारे लिए क्या सही है प्रोडक्ट और क्या नहीं है, है ना। ये आप खुद डिसाइड कर सकते हो। इस वीडियो देखने के बाद आपको किसी और का वीडियो देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आज इसी टाइम में आप लोगों को पूरा कंप्लीट करके बता दूंगा कि आपको क्या प्रोडक्ट लेना चाहिए वेट गेन के लिए, है ना। क्योंकि बहुत टाइम हमारे माइंड में ये कंफ्यूजन चलता रहता है कि भाई Whey protein ले क्या mass gainer ले या वेट गेनर ले, ऐसा कौन सा प्रोडक्ट ले जो हमें जल्दी से जल्दी रिजल्ट दे, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम मेन टॉपिक पे, जिस पे मैं ये वीडियो बनाने वाला हूँ। क्योंकि क्या हो रहा है कि बहुत टाइम से कमेंट्स भी यही आ रहे हैं कि सर बता दो कि कौन सा प्रोडक्ट सप्लीमेंट लेना चाहिए। वैसे मैंने आप लोगों को एक सप्लीमेंट वाला वीडियो बता बनाया है, जो तीन सप्लीमेंट जो मैंने आपको रिकमेंड किए हुए हैं, ठीक है। तो आज दोनों में कंफ्यूजन बहुत रहता है कि यार सर वेट Whey protein लो या वेट गेनर ले। तो सबसे बड़ी बात तो सबसे पहले हम लोग पे डिसाइड होता है ये कि भाई हमारा बजट क्या बोलता है, है ना। हमारा बजट क्या बोलता है कि हमें अगर हमारे पास बजट अच्छा खासा है तो हम Whey protein की तरफ जाए, है ना। तो क्योंकि उसमें प्रोटीन भी अच्छा मिलेगा हमको और कार्ब्स कम मिलेगा, लेकिन प्रोटीन हमको लीन, अगर लीन मसल गेन करना है तो वेट गेन करना करना है तो अगर हम जिम वगैरह जाते हैं तो, है ना, तो एक अच्छा मसल भी बिल्ड होगा क्योंकि उसमें Whey protein वगैरह अच्छी क्वांटिटी में, प्रोटीन अच्छी क्वांटिटी में मिल जाएगा। अभी यही हम mass gainer की बात करें तो mass gainer क्या होता है कि बजट में तो थोड़ा सा कम मिलता है, लेकिन इसमें क्या होता है कार्ब्स भर भर के मिलता है हमको, है ना। तो कार्ब्स जब भर भर के मिलता है तो कार्ब्स तो हमको यार डेली हमारी घर की रसोई में भी अच्छे खासे मिल जाता है। रोटी है, चावल है, इन सब में भी वही सब चीज़ें रहती है। लेकिन उसमें क्या होता है कि जैसे मैंने लास्ट टाइम वीडियो आप लोगों को बना के बनाया हुआ है कि भाई शेक्स वगैरह अगर पियोगे, अगर जैसे आप कितना भी कितना भी खाओ, लेकिन हम बहुत ज़्यादा खा नहीं सकते, हम बहुत ज़्यादा पी ज़रूर सकते हैं, है ना। तो मैंने लास्ट टाइम आप लोगों को शेक रिकमेंड किए थे कि तीन शेक लो तो अच्छा खासा रहेगा, आपकी कैलोरी के इंटेक मतलब जो भी आप मेंटेनेंस कैलोरी से ऊपर जाएगा वो। तो आपको mass gainer लेना है अगर आपके बजट में ये है कि भैया हमें कम ही Whey protein पे खर्च नहीं कर सकते, तो mass gainer आपके लिए अच्छा है। लेकिन अगर आप एक क्वालिटी चीज़ पे जाना चाहते हो कि तो भाई वेट Whey protein तो बेस्ट है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ जो मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका बजट कम है तो आप mass gainer मत लो, है ना। आप ये लो, रॉ वे लो। रॉ वे मतलब जो रॉ प्रोटीन आता है, जो अनफ्लेवर्ड रहता है, वो काफ़ी अच्छा रहता है बजाय mass gainer के, ठीक है। तो क्या होगा कि आपको उसी उसी क्वालिटी में आपको उसी क्वालिटी में आपको उसी क्वालिटी से ज़्यादा क्वालिटी मतलब Whey protein जो फ्लेवर्ड वाला रहता है उससे ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में भी मिल जाएगा आपको। बस ये रहता है कि यार हाँ बस उसमें टेस्ट नहीं आ रहा है, लेकिन अभी टेस्ट को हमको जान देना है भाड़ में, अभी हमको अपना वेट गेन करना है, है ना।
कम बजट में रो प्रोटीन अच्छा मिल जाएगा आपको, और आप कहीं से भी ले सकते हो उसको, कौन से भी ब्रांड का ले सकते हो यार, ऐसा कुछ नहीं है कि कोई एक ब्रांड ही पर रहता है। वो आपको हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ में मिल जाएगा। उसी रेट में आपको वेट गेनर भी मिलेगा, लेकिन उसकी क्वांटिटी कम भी रहेगी और क्वालिटी भी कोई मज़ा नहीं आएगा उसके अंदर, है ना। तो Whey protein आप लो रो, ठीक है। तो आप लोगों को बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि भाई हमें क्या लेना चाहिए क्या नहीं चाहिए। अगर आपको हाँ टेस्ट पे जाना है तो मेरे भाई फिर तो आप आ, वो ही ले लो महंगा वाला, और अगर सस्ता जाना है तो फिर फ्लेवर्ड में mass gainer ले लो। लेकिन आपका अगर क्वालिटी वेट गेन करना है, अच्छा खासा वेट गेन करना है, अच्छा खासा वेट गेन मतलब जिसमें टमी अंदर हो, है ना, ना कि बाहर दिखता हो, तो आप रॉ ले सकते हो। रो प्रोटीन में किस तरीके से टेस्टी बना सकते हो, कोकोआ पाउडर मिला के अलग अलग, जैसे मैंने बताया कि शेक्स बनाना शेक्स हो गया, उसमें सब में मिला लो तो एक हाई कैलोरी आपका जो शेक भी हो जाएगा और आपको मस्त रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि उसके अंदर प्रोटीन है और आपको मालूम है कि प्रोटीन कितना ज़रूरी है अभी हमें जब हम वर्कआउट वगैरह करते हैं। अगर जो बंदा अगर नहीं वर्कआउट कर रहा है तो मेरे भाई रिकमेंड यही है कि ये दोनों चीज़ें मत लो, ठीक है। घर के खाने से ही वेट गेन कर लो, क्योंकि वो मुझे मालूम है कि उस तरीके का रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा और केवल पेट पेट पे ही आएगा। अगर mass gainer ले लिया तो केवल पेट फुला फुला ही लगेगा आपका, अगर वर्कआउट नहीं कर रहे हो तो। अगर आप हाई कैलोरी हाई चीज़ें ले रहे हो तो आपको वर्कआउट करना बहुत ज़रूरी है और आपको एक अच्छी बॉडी बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बॉडी मसल मास भी इंक्रीज करना है। वेट गेन का मतलब ये सब नहीं है कि पेट निकाल के आप हाथ पैर दुबले। मैं लास्ट टाइम भी वीडियो आप लोगों को यही बताया, तो आप रो प्रोटीन ले लो, बढ़िया है, कोई कंफ्यूजन की बात नहीं है। बस पीने में बेकार लगता है, लेकिन पीने को अभी मत देखो, अभी अपनी हेल्थ को देखो, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि मैंने किस चीज़ के बारे में बात करी है, रो प्रोटीन के बारे में बात करी है, मतलब वे ही की बात करी है, अनफ्लेवर्ड बजट वाला, बजट है तो वे पे फ्लेवर्ड पे जाओ। तो और किसी तरीके की इस तरीके के वीडियो आप लोगों को चाहिए तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताना मेरे भाई। इसी तरीके की वीडियो मैं आजकल अभी चालू करा है, ये सीरीज ही चालू है पूरी मेरी, ठीक है। तो लास्ट दो वीडियो है वो भी वेट गेन के ऊपर है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।